जय शिव शंकर मित्रों, मैं आप सभी का हरीश पांडे, आप सभी makar rashi वालों के लिए आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय लेकर के आया हूँ। मित्रों, पिछले एक महीने से आपकी आर्थिक स्थिति थोड़ी डगमगाई हुई थी, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति अस्त चल रहे थे। देवगुरु बृहस्पति किसी की भी कुंडली में धन के कारक होते हैं और जब देवगुरु बृहस्पति अस्त हो जाते हैं तो होता क्या है कि इनकम के फ्लो में कमी आने लगती है और हमारा पुरुषार्थ कम होने लगता है, आत्मविश्वास कम होने लगता है। तो धन के कारक ये देवगुरु बृहस्पति अब होने जा रहे हैं उदय। इसी संबंध में मैं वीडियो लेकर आया हूं कि आपको इसका क्या-क्या लाभ मिलेगा। वीडियो में आप सभी भी बने रहिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले एक आवश्यक सूचना कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है 8540096730। ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो चलिए मित्रों, करते हैं वीडियो की शुरुआत। देखिए मित्रों, जब देवगुरु बृहस्पति तृतीय तीसरे घर में थे, पराक्रम घर में थे, तो वे 28 मार्च 2023 को उसी पराक्रम घर में अस्त हो गए थे। अब देवगुरु बृहस्पति आ गए हैं चतुर्थ भाव में और विराजमान हो गए हैं राहु के साथ। तो राहु के साथ देवगुरु बृहस्पति विराजमान तो हो गए, लेकिन देवगुरु अपना सात्विक फल दे नहीं पा रहे थे। क्यों? क्योंकि वे अस्त अवस्था में पड़े हुए थे। क्योंकि राहु, सूर्य, बुध ये तीनों ग्रह चौथे घर में बैठे हुए थे। बाकी सभी तो अपना फल दे रहे हैं, लेकिन देवगुरु बृहस्पति अभी सोए पड़े थे। अस्त का मतलब क्या? जैसे समझ लीजिए कोई इंसान काफ़ी दिनों से सोया हुआ हो। अब जैसे कि आप सो कर उठते हैं तो आप ताजगी महसूस करते हैं और अपने कामों में लग जाते हैं। इसी प्रकार से कोई भी ग्रह जब अस्त से बाहर आता है तो वह चुस्त दुरुस्त होकर के अपने कार्यों में लग जाता है और अपना परिणाम देना शुरू कर देता है। तो अब देवगुरु बृहस्पति 27 अप्रैल 2023 की सुबह में आपके चतुर्थ भाव में उदय होने जा रहे हैं। और देवगुरु बृहस्पति जब चतुर्थ भाव में उदय होंगे तो चतुर्थ भाव के फलों को भी बढ़ा देंगे। साथ ही साथ उनकी जो पांचवी, सातवीं और नौवीं दृष्टि है, जहाँ जहाँ पड़ रही है, उन जगहों के भावों को भी, फलों को भी बढ़ा देंगे। अब मैं दृष्टि, अगर दृष्टि पर चर्चा करूंगा तो वीडियो लंबी हो जाएगी, अतः अब मैं विषय पर आता हूं शॉर्टकट में। चतुर्थ भाव किसका होता है? जमीन, जायदाद, प्रॉपर्टी का, माता का, आपके हृदय का।
आपके डेली इनकम का, तो ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी से संबंधित जो काम फंसे हुए थे वे अब निकलना शुरू हो जाएंगे। आपकी माता के स्वास्थ्य में आपको सुधार दिखना शुरू हो जाएगा और साथ ही साथ अगर आप हृदय रोगी थे तो हृदय रोग में भी आपको राहत दिखनी शुरू हो जाएगी। और क्या-क्या फ़ायदे होंगे चलिए अब हम जानते हैं। कार्य क्षेत्र और व्यापार में आपकी उन्नति होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। खर्च में जो वृद्धि हो गई थी गुरु के अस्त होने के पश्चात, खर्च में जो वृद्धि हो गई थी वो कंट्रोल होगी, जिससे कि आपको राहत की सांस मिलेगी। दाम्पत्य जीवन में जो मधुरता की कमी आ गई थी अब उसकी पूर्ति होना शुरू हो जाएगी। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बढ़ना शुरू हो जाएगी। यहाँ तक कि लव लाइफ में भी प्रेम का विस्तार होना शुरू हो जाएगा। आपकी लव लाइफ भी अच्छी होना शुरू हो जाएगी। पति पत्नी के बीच जो कलह कलेश बढ़ गया था पिछले एक महीनों में, वह कलह कलेश ठीक होना शुरू हो जाएगा और आप लोगों के संबंध वापस पटरी पर आना शुरू हो जाएगी। आपकी डेली इनकम में वृद्धि होना शुरू हो जाएगी। आपकी डेली इनकम जहां गुरु अस्त होने के कारण घट गई थी वो अब बढ़ना शुरू हो जाएगी। आपके पराक्रम में जो कमी हो गई थी वो उसमें अब वृद्धि होने लगेगी। आपका पराक्रम बढ़ने लगेगा और आपको महसूस होगा कि अब मेरा आत्मविश्वास बढ़ा हुआ है और अब मैं कोई भी काम कर सकता हूँ। सच पूछिए तो यही भावना इंसान को हर क्षेत्र में सफल बनाती है। पार्टनरशिप में अब तक काम नहीं बन रहा था, बात नहीं बन रही थी, टेंशन बना हुआ था, वो टेंशन अब दूर होगा और पार्टनरशिप में भी आपको फ़ायदा मिलना शुरू हो जाएगा। अटके हुए अधूरे काम पूरे होना शुरू हो जाएंगे। जिन कामों को लेकर के आप परेशान रहते थे और वो काम आपके हो नहीं पा रहे थे, आप कितनी भी कोशिश करते थे लेकिन वो काम आपके बन नहीं पा रहे थे, अब वो काम आपके होना शुरू हो जाएंगे, आगे बढ़ना शुरू हो जाएंगे। विद्यार्थियों का मन पढ़ाई लिखाई में लगना शुरू हो जाएगा गुरु अस्त होने के कारण, क्योंकि गुरु विद्या के भी कारक होते हैं, विवाह के भी कारक होते हैं, धन के भी कारक होते हैं। तो पहली बात कि जो अविवाहित बैठे थे उनके विवाह के प्रस्ताव उनको आएंगे, चाहे वो लड़की हो या लड़का हो। और उसके बाद विद्यार्थियों का जो मन था, जो पढ़ाई लिखाई से उचट गया था, उनका वो मन वापस पढ़ाई लिखाई पढ़ाई लिखाई में लगना शुरू हो जाएगा। बृहस्पति देव अब आपको आपके हर कार्यों में सफलता दिलाना शुरू कर देंगे। गुरुदेव के उदय होने के फलस्वरूप आपके धर्म कर्म में वृद्धि होगी, क्योंकि अब गुरु जो उदय हैं अब सीधा 1 मई 2023 तक चतुर्थ भाव में ही रहेंगे और पूरे लगभग एक साल तक आपको अपना शुभ फल प्रदान प्रदान करते रहेंगे। आपकी धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी और आपके धर्म कर्म में आध्यात्मिकता में वृद्धि होगी, जिससे कि आपके मन को शांति मिलेगी। गुरु भाग्य के भी कारक होते हैं मित्रों, तो अब जब गुरु उदय होंगे तो आपको आपके भाग्य का भी साथ मिलता हुआ आपको नजर आएगा।
तो मित्रों, मिला जुला करके गुरु का उदय होना, देखिए पिछले एक महीने से एकमात्र गुरु के उदय होने से, एकमात्र गुरु के उदय होने से आपको बेहतर परिणाम नहीं मिल पा रहे थे। एक महीना मामूली समय नहीं होता है। खैर, अब जब गुरु उदय होंगे और यदि गुरु की स्थिति आपके कुंडली में अच्छी होगी तो निश्चित रूप से निश्चित रूप से आपको गुरु उदय के परिणाम अच्छे मिलने वाले हैं। अगर आपकी कुंडली में guru chandal dosh नहीं होगा, अगर आपकी कुंडली में बृहस्पति नीच के नहीं होंगे, तो गुरु उदय होने का परिणाम आपको बहुत ही सुंदर मिलने वाला है, इसमें कोई दो राय नहीं है। ठीक है मित्रों, तो आप गुरु के उदय होने का आनंद लीजिए। गुरु जब अस्त हो जाते हैं तो सभी शुभ कार्य वर्जित हो जाते हैं। इससे साफ समझ में आता है कि गुरु के अस्त होने पर नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव बढ़ जाता है। तो अब सकारात्मकता का आपके अंदर विकास होगा, उन्नति होगी और आप निरंतर अपने पथ पर आगे बढ़ेंगे। तो ये रहा मित्रों गुरु के उदय होने का फलादेश। जाते जाते एक बार फिर से कह दूं कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो मित्रों, मैं चलता हूँ। जय शिव शंकर।